हेलो दोस्तों कैसे होता दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सब का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों इस नए वीडियो में बात करने वाला है IPL 2021 के नेक्स्ट मैच के बारे में जो के होने वाला है राजस्तान रोयल्स वर्सेस संराइजस हिदराबाद इन दोनों टिम्स के बीच में दोस्तों ये मैच शाम को सड़े साथ बजे स्टार्ट होगा वेन्य होने वाला है दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम दुबई तो दोस्तों कल रात का जो मैच था सेम वेन्यो पर हो था और इसी वेन्यो पर ये मैच भी होने वाला है क्या pitch change होगी हो सकते ठीक है उस पर हम लोग बात करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों करोगे क्या आपको join होना है हमारे टेलिग्राम चैनल से ठीक है जो भी final updates बनेंगे मैं आपको टेलिग्राम चैनल पर प्रोवाइट करूँगा टेलिग्राम चैनल की लिंक अपको इसी वीडियो के description में या फिर इसी वीडियो के comment section में first comment में लिंक मिलेगी उस link से join जरूर हो जाना हो दोस्तों बात करते हैं pitch report के बारे में देखो मैंने अल्ड़ेडी कल जैसे बताया था कि fresh pitch आपको देखने को मिलेगी पीच पे grass रहेगा new ball के साथ थोड़ा बहुत moment ही मिलेगा पर यहापे batsman अच्छा करेंगे और वही कुछ हमें देखने को मिला था कल के match में ठीक है क्या इस match में new preach रहेगी नहीं मेरी साब से जीस पीच पे कल match होता उसी पीच पे यह match होना चाहिए आपने अबजर क्योंगा आपको जरूर लग रहा होगे कि यह मॉंबई स्ट्रगल कर रहे है मॉंबई की इतने विकेट गिर गए सेकन लिंग में spinners को विकेट मिली बट मैं अभी भी कहूंगा कि spinners के लिए बहुत से दिखेंगे ठीक है यह तोड़ा साथ देखके चलोगे और कुछ ज्यादा पीच में चेंज नहीं होगा जो हम लोगों ने कल देखा वही कुछ आप लोगों को इस match में भी देखने को मिल सकता है अब यह पिछले साल की summary हम लोग हर वीडियो में बात करता है आप लोग ब चेस कर रही थी बट फिर आपको पता है क्या हो गया था फिर नेक्स्ट मैच यह सरेज बन थर्टी फोरी बना पाई ऑब्विसली उनकी बैटिंग ने बैटिंग ने स्ट्रगल किया और फिर डीसी ने इसली चेस कर लेगों अच्छी बैटिंग विकेट थी बलका मैच जो ह ग्यारा पे मॉंबे ओल आउट हो गई ठीक है इसली विन कर रही थी मैच को बट सड़नली एक कोलाप्स होआ और ओल आउट हो गई ठीक है इस मैच में अगर देखोगे तो स्पीनर्स को छे विकेट थी और ग्यारा विकेट पेसल को थी मैं आपको फिर से कहूंगा कि स्पी अग्यारा विकेट मिलने के चांसे तो स्पीनर्स के बनेंगे देखके चलोगे दोस्तों बात करते हैं यह सारिच की तो अविसली ओल्मोस्ट आउट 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 अफ दूटनामेंट मांग के चल सकते हो नाइन मैचेस में से सरीप एकी मैच जीते हैं बाकी सारे मैचेस उन्होंने हा रहे है और यहां सी यह जितनी भी मैच जितेंगे ना और जिनको हाराएंगे उनके लिए परिशानी थाबिथ हो सकते और यह मैच राजस्तान रॉयल्स के लिए बहुत इंपोर्टन्ट है ब्विगाच अब जिस तरी के से कल मुंबई हा रही है उसके बाद आप 4 में कौलिफाई होने के लिए केके आर पंजाब यम्माय और आरार में रेस चल रही है और इन सब में उपर चल रही है राजस्तान रोयल्स देखके चलोगे अब लास्ट मैच में गतोगे कि यह सार इच का कुछ इस तरीके से प्लेइंग लियों रही थी क्या चेंजस हो हो सकते है जिस तरीके से हार रहे है यह टीम यह कुछ भी चेंजस कर सकते है तो मैं ज्यादा चेंजस पर बात करने नहीं वाला हूँ मिडल ओर्डर में शाइद चेंज देखने को मिल जाए हो सकते है आपको इस मैच में जैसन रॉइ दिख जाए डेविड ओर्णर के पर रहे तो इनके टॉप फोर बैक्समन चारों में से तीन चारों के चारों फ्लॉप रहे और इस टीम ने स्ट्रगल किया है मिडल ओर ओविसली फ्लॉप है अब दूर समाद भी कुछ ज्यादा नहीं कर पाए होल्डर ने कच्छी पारी करे थे अल्मोस्ट मैच विनिंग पारी थी बट नहीं जिता पाए थे 47 बाने थे 29 बाल्स में तो इनके और से बस इन्हों नहीं एक अच्छी पारी खेलिए बाकी सब ने स्ट्रगल किया है बेंच पर विराट सिंगे में देरे सबसे नहीं खेलेंगा अभिशेक शर्मा नहीं खेलेंगा जगदिशन सूचित यह अच्छी कैच पगड़ी थी लास्ट मैच में बट खेलें नहीं थे विजे शंकर अवेलेबल ही नहीं मुहमद नभी के भी चांसेस नहीं यह खेलने के बालिंग सेक्षन में भूनेशर कुमार थोड़ा सा मुझे गंसर लग रहा है भूनेशर कुमार के साथ इसलिए न के रन नहीं बन रहे है हार्दिक पांडे के रन नहीं बन रहे है उसमें भूनेशर कुमार के अगर अच्छी बॉलिंग नहीं रही तो मaring इंडे के लिए थोलगा सा फॉरम में आना पड़ेगा बूनेशर कुमार के लिए बैच बहुत इम्पॉर्टन्ट है खलील अमिध ठीक है अच्छे विकेट ले जाते बट इस सीजन में उतना अच्छा नहीं किया है संदिप शर्माने भी अगर कहोगे तो इनका भी बहुत अच्छा नहीं रहा पिछला मैं जरोर अच्छा ला था चारोर में स्री 20 रन दिये थे एक विकेट भी निकाला था बट स्टील कि मुझे यहां से कोई खेलता है नहीं दिखता है सिद्दार्थ कोल शायद खेलता है दिख सकते हैं आपको खली ले मद या फिर संदीप शर्मा के जगा पी ये चेंज लोड़ा नोट डाउन करना मुझे के चांसिस का में अटराजन अविलेबल नहीं कोई और खेलता मुझे नहीं दिखता अब दोस्तों ये लास सिजन के स्टार से डिसेंडिं में ले तो बिल्गुल आप लोग चेक आउट कर सकते हो लास सिजन में तीनों बैटसमें ने अच्छा किया था जो मेंन थीन बैटर से इवन सहान ने भी अच्छा किया था पट इसस साल चारों फ्लोप रहे most wicket में देखोई तो obviously राशित खान ने अच्छी बॉलिंग करे थी तो इस साल भी कर रहे है टीन अटराजन तो अवेलेबल ही नहीं last time holder ने पे अच्छी बॉलिंग करे थी same venue पे और यहाँ पे भी अच्छी बॉलिंग आपको करते हुए दिखे है पिछले match में तो obviously आप लोग फिर से अच्छा करते भी दिख सकते है अब दोस्तो चलते राजस्तन रोयल्स पे ठीक है देखो 9 matches में से लोग 4 matches जीते है 5 matches लोग हारे है और यह qualify हो सकते है अगर इस match को जीत जाते है तो almost बहुत close चले जाएंगे qualify होने के लिए और बाकी teams के लिए मुश्किल हो सकती है तो इनके लिए यह बहुत important match है जो इनके दो main players है जो last match में खेले नहीं थे एक तो सबसी important player Chris Morris और second Evan Lewis क्या यह दोनों available रहेंगे इस match में देखने लाइक बनेगा because अगर यह fit है तो दोनों मेरे जाब से playing lion में आ जाएंगे David Miller आउट हो जाएंगे और मेरे जाब से अपर तबरे समसी आउट हो जाएंगे ठीक है तो यह तोड़ा सा देखके चलना बाकी मुझे ने लगता कोई भी change होगा फिर उस condition में Liam Livingston number 4 पर आ जाएंगे और फिर आपको Evan Lewis open करते भी दिखेंगे ठीक है अब हुआ कि one more thing हो सकता है अगर यह available नहीं है still तो Miller को drop करके team Glen Phillips को भी खिला सकती है यह थोड़ा सा note down करके चलोगे जैसवाल first match में अच्छे लगे थे 49 की पारी second match में आउट हो गए थे run बना सकते इस match में Evan Lewis ने first match अच्छी बैटिंग करे थे फिर second match में खेले नहीं थे लेविस का form अच्छा है Sanju Samson अच्छे पारी खिले थे पिछली match में match वेनिंग जरूर नहीं थी team हार गई थे बट स्टिल बैटिंग अच्छी लगी थी Liam Livingstone एक ही run बना पाये थे बट इनका form अच्छा है इनको ignore नहीं करना है पब्लिक थोड़ा ignore करेगी इनको बट लेके चलोगे David Miller साथी run बना पाये obviously थोड़ा struggle कर रहे थे spinner के सामने और जब सामने आश्वीन होंगे तो left-handed obviously struggle करते है बट इनका form अच्छा है मिनको out of form बिल्कुल नहीं खऊंगा साउत अपरिका के लेजिए उनको अच्छी batting करी और इस speech पे अच्छा कर सकते है मैपाल लोमरर इस venue पे अच्छा कर सकते है 43 के बड़िया पारी भी नों नहीं खेली है 19 last match में बनाए थे रियान पराक के अगर बात करें तो नोंने struggle किया है ठीक है ड्रिया और हाहुल टिवाट ए इंपोर्टन पीक मेरे सबसे इस match में रहेंगी पिकास राइट आम लेग ब्रिक स्पिनर ए सामने राइट एंडेट बैटसमन बहुत ज़ादा है तो आपको बालिंग करते वह दिखेंगे मौरिस अगर रिटन आते है तो अबविसलि ये भी इंपोर्टन पीक बनेंगे अब दोस्तों बेंच पे है शुवम दूबे खेलने के चांसेस नहीं उनट कर्ट के चांसेस नहीं है मननोरा के चांसेस नहीं है बालिंग में चेतन साकरे ने पिछले match में दो विकेट्स ने करती अच्छी बालिंग करी थी टोटल 9 मैचेस में अगर देखोगे तो करीबन इनोंने निकाली है 10 विकेट्स थी इनोंने अब तक करी है मुझतुप बज़ब्जोर रहइमन इनोंने अच्छी बालिंग करी प्रोपर डेथ बालेर ही अब तक पौफरमस अच्छा रहा है Chris Morris पिछली मैच में खेले नहीं थे, बाकी इनकी बॉलिंग अच्छी रही है, फर्स्ट लेग में तो बहुत अच्छी करी थी, सेकंड लेग में जो फर्स्ट मैच खेला था वहाप पे बिल्कुल अच्छी बॉलिंग नहीं थी, बट स्टिल इंपॉर्टन पीक है, Chris Morris के बात क इन्होंने तीन मैच में निकाली है, चार विकेट, इनकी बॉलिंग अच्छी रही है, ठीक है, राहूल टिवाटेक अगर बात करें, तो इंपॉर्टन पीक है, विकेट ले जाते है, एकार दो विकेट ले सकते हैं, इस वेन्यू पे अच्छा कर सकते हैं, सामने राइट है इनका रोल इंपॉर्टन रहेगा, डिफ्रेंशल प्रेयर का काम कर सकते हैं, आपके लिए स्मॉल लिग में प्लस ग्रैंड लिग में, इनको नोटिस करके चलना, देखके चलना, इनको छोडना मत, तबरेश रमसी, नंबर वन टीट्वेंट आई बॉलर जरूर है, बट ला अब कर सकते हैं, सामने राइट हैंड बैसमन हैं, तो शायद दो डालते, देर इस चांसेज देखके चलना, बागी दोस्तों, उनाठ कट के चांसेज कम हैं खेलने के ऐस्टेष गोपाल के वी चांसेज कम रहेंगे, अब दोस्तों, लास्ट सीजन के स्टैट से बिल्कूल कर सकते हो यह descending order में आपको दिखेंगे Samson के अच्छे थे बाकि किसी के भी अच्छे नहीं थे Butler और Stokes तो दोनों अवेलेबन नहीं है हाँ टेवाइटे न अच्छा किया था पिछले सिजन में most because obviously again Chris Morris के अच्छे थे जिन्होंने RCB के लिए balling करी थी last year बाकि टेवाइटिया, स्टेश, गोपाल, कारतिक थे यह सारे average थे यह practice match के कुछ stats है दो practice match बिल्कुल आप लोग check out कर सकते हो ठीक है अब बात करते power play ballers तो राजिस्तान रोयल्स के लिए साकरी है मुस्तिपुज रेमान यह दोनों main power play ballers से इनके अलावा कारतिक थे कि एक और Chris Morris खेलेंगे तो Chris Morris एक और आपको डालती हुए दिख सकते है यह सारे च के लिए संदीप शर्मा, बोनेशर कुमार यह main power play ballers से इनके साथ खली लेमद एक और डाल सकते है और बाकि spinner को बेखा दोर डिया जा सकता है अब दोर टिमस के बिख में तीन मैचेस हुए है टोटल पिछले तीन मैचेस जिसमें से दो मैचेस हुए थे UAE में एक मैच हुआ था इंडिया में जो लास्ट दो मैचेस हुए थे पिछले सीजन में दूबई में ही हुए थे ठीके तो एक I think S.R.S. ने जिता था और I think R.R. ने जिता था फर्स्ट मैच R.R. ने जिता था जहां पर 158 बनाए थे S.R.S. ने थे लिमाचे से और देखो कि वर्बनर के अच्छी पारी थे फर्स इंग में मनिश पांडे भी अच्छी पारी थी विल्लियम्सन की अच्छी पारी थी राशित खान को इस मैच में दो 220 बना दिये थे Samson 48 बट बटलर ने अपना T20 करियर का First 100 लगा था T20 करियर का ठीक है और SRH 165 बना पाई थी मुस्तव जो रिमान को 3 विकेट्स थी और Chris Morris को 3 विकेट्स थी दोस्तो Head to 8 स्टाट्स की बात करें दोनों टिम्स के बीच में हो चुक है 14 मैचेज जिसमें हैदराबाद 7 मैचेज जीता है और राजस्तान रोयल्स ने 7 मैचेज जीते है तो बहुत अच्छा चलड़ा है इनके बीच में ठीक है राजस्तान रोयल्स के और से तो Samson ने Head to 8 में सबसे जादा रन 41 के एवरेज से रन बरा जिसमें 100 भी है मिलर का 27 का एवरेज है प्रियान परग ने 4 मैचेज में 77 बना है जिसमें 42 हाइस्ट कोरे बाकी मेरे साब से किसे ने ज़्यादा कुछ नहीं किया है Most wicket Chris Morris को 12 wicket से यसारेज के सामने मुस्तिवी जरह मांदे को तीन मैच में ही 7 wickets है इंट्रस्टिंग टेवाटे है 4 matches में 2 wickets फिर यसारेज के अगर बात करोगे तो अब्विसलिए डेवीड ओर्नर का 32 का एवरेज मनिश पांडे का 34 एवरेज और वेलियम सन का 42 का एवरेज तो तीनों ने ठीक किया है राजेसान रोयल्स के सामने भुनेशो कुमार 12 wickets ट्राजन 9 wickets है बट खेलेंगे नहीं ठीके राशित खान को 7 match में 8 wickets है ये इंट्रस्टिंग है होल्डर को 5 wickets है फिर चलते दोस्तों वेन्यू स्टैट्स पे तो इस वेन्यू पे 7 matches खेल चुकी राजेसान रोयल्स दो matches जीते है 5 matches राजेसान रोयल्स इस वेन्यू पे हार चुकी है most runs देखोगे तो यहाँ पे सैंसेन ने 17 का average इस ठीके उतना जादा नहीं है टेवाटेवाटेए की बात करो टेवाटेए ने भी बहुत अच्छा नहीं किया है तो almost सब batsmen ने struggle किया पिछले match में जरूर जैसवाल ने 49 की पारी खिली थी लोमरर ने 43 बनाएते एविन लिविस 36 बनाएते ठीक है पिछले match में बड़ उसके बाद अगर देखोगे तो सैंसेन फ्लॉप टेवाटेए फ्लॉप रियान पर आग भी फ्लॉप वह थे first match में most wicket इस venue पर टैगी ने 7 wickets निकली पिछले match में भी टैगी ने इस venue पर 2 wickets लास्ट ओर में निकली थी मौरिस ने इस venue पर 8 wickets निकली चार मैचस में last match उतना अच्छा नहीं रहा था बट still टिवाटे ने 6 wickets निकली इस venue पर अब ये सारीज ने यह पर आट मैचस खेले थे लास्ट येर जिसमें से चार जीते थे चार मैचसे से लोग हार गए थे और मोस्ट तरंस देखो के 38 के आवरेज से इस वेन्यों पर वार्नर के रहने, मनिश पांडे का बैवरेज अच्छा है विलियम सन का बैवरेज अच्छ है तो तीनों ने ठीक किया है ठीक है बट इस साल थोड़ा सा इनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं लग रहा है इस वेन्यों पर राशित खान को 12 विकेट से नटराजन के अच्छी विकेट से बट अवेलेबल नहीं है होल्डर के अच्छी विकेट से 4 मैच में 6 विकेट से संदीफ शर्मा 9 मैचेस में 9 विकेट से अब दोस्तों चलते प्लेयर बैटल्स पे तो सबसे पहले बात करेंगे राजिस्तान रोयल्स के बैट्समान वसे हैदराबाद के बॉलर्स तो एविन लिविस राशित खान ने एक बार आउट किया है होल्डर ने दो बार आउट किया 60 रंस देके स्रिप वह भी 63 बॉल्स में भोनिशरु कुमार भी दो बार आउट कर चुके है खली लिमद ने आउट नहीं किया सिद्धात को लेग बार आउट कर चुके संदीफ शर्मा ने एक बार आउट किया थोड़ा सा स्ट्रगल किया विन लिविस ने आलमोस्स सब बॉलर्स के सामने यशेश्वी जैसवाल को लास्ट मेट में राशित खान ने आउट किया था लास्ट मेट में नहीं बोल सकते है I think 2020 में आउट किया था संजु सैमसेन होल्डर दो बार आउट कर चुके है 22 रन देके स्रीप तो इंटरस्टिंग है संदिप शर्मा दो बार आउट कर चुके है भुनिशर कुमार ने दो बार आउट किया बट 96 रन दिया 69 बॉल्स में राशित खान ने एक बार आउट किया 52 रन देके और सिदत कोल ने एक बार आउट किया ठीक है बट बहुत रन दिया है डेविड मिलर राशित खान ने तीन बार आउट किया है संदिप शर्मा एक बार आउट कर चुके भुनिशर कुमार ने एक बार आउट किया बट 53 रन भी दिये है लियाम लिविंग्स्टन राशित खान ने दो बार आउट किया बट 77 दिये 45 बॉल्स में तो यहाँ पर मेरे साबसे राशित के सामने लियाम लिविंग्स्टन ने अच्छा किया है अगर लिविस रिटन आएंगे इविन लिविस तो लियाम लिविंग्स्टन नमबर चार पर जाएंगे और यह बैटल आपको 100% खिल देखने को मिलेगा इंटरस्टिंग रहेगा राहूल टेवाटिया संदीप शर्मा एक बर आउट कर चुके बाकी किसी ने आउट नहीं किया यह सारेच के बैटसमन तो देविड ओर्नर को क्रिस मौरिस ने दो बर आउट किया इंटरस्टिंग है यह रिद्दिमान सा क्रिस मौरिस एक बर आउट टेवाटिया एक बर आउट फिर मनिश पांडे लास्ट मैच में आउट किया था मुस्तिविजुर रह्मा ने दो बर आउट कर चुका है 54 रन देके बाकी किसी ने आउट नहीं किया है और केन विल्लियम लिएम संट दो बर आउट कर चुके है मुस्तित विजुर रह्मान केन विलियम संट को क्रिस मौरिस ने वी 2 लऑ आउट किया है प्लस लास्ट में कार्तिक ठैगी ने आउट किया था इंट्रस्टिंग है दोस्तों विडियो को ला KEVIN करना है और लाएक करके गी आगे बढ़ आपको points दे सकते हैं, पिछले 2 matches में points ठीक टाक दिये हैं, वो साहने last match में हमें win भी करवाये था, विको differential player का इन्होंने काम किया था, बैटिंग section, डेविड वर्न, मनिश वांडे, केन विल्यमसन, तीनों पर थोड़ा सा trust करो, at least 3 में से 2 players तो अच्छा करना चाहिए इस match में, at least 2 players, उम्मेद है कि कोई ना कोई player 50 plus मार दे, second player 40-1 बना दे, at least, ठीक है, तो उमिद है, जैस वाल है, लेके चल दो, मैं अभी के ल नंबर 4 पर आएंगे, तो Miller drop हो जाएंगे, बाकी खेलते भी है, तो मैं small league में शायद ना लू, grand league में try कर सकते हो, मैं पाल लोमरर, यह आपके लिए crates manage करके दे सकते हैं, plus सामने right-handed से, यह leptom orthodox है, तो एक खाद दोर आपको balling भी करते भी दिख सकते हैं, अब्दुल यह सारे इसके सामने इनके stats बढ़िया है, batting order I think मेरे सबसे number 6 रहेगी, team इनको, grand league में इनको जरूर try करना, because एक खाद और balling कर सकते हैं, और आपको number 5, number 6 पर batting दे सकते हैं, Evan Lewis return आते है, playing union में, तो हम लोग small league में भी इनको consider करेंगे, जरूर, केदार जादो नहीं, sorry, खेल chances कम रहेंगे खेलने के, अगर खेलते हैं, तो यह भी आपके लिए credit save करके देंगे, तो आप लोग इनको भी prefer कर सकते हो, बाकि कोई और मुझे खेलता हो, नहीं दिखता है, Jason Roy का एक video release किया था, I think SRH ने, जहाप इन्होंने कुछ अच्छे shots लगाएते, तो हो सकते हैं, झाहूल टेवाटीन को मैं लेना चरूर चाहता हो मेरे small league के team में, बट फोड़े credits के मेरे, सबसे credits के तोड़े issues आएंगे, आधा credit मुझे कम पढ़ने वाला है, ठीक है, और यह आपको पूरे चार और balling दे सकते हैं, आपकी मुझे कोई औरा खेलता है, बाकि मुझे कोई औ जो रहमाद दोनों को में लेके चलूँगा प्लस मैं चेतन साकरे को ले लेता हूँ मुझे अब भूवी को लेना था बट अब अब विसलिए चेतन साकरे को लिया क्रेट्स मेरे पास बचते ही नहीं है तो मुझे भूवी को मतलब डॉप करना पड़ेगा वेसे भूवी ने उतना अच्छा किया नहीं है बहुत बड़ा कंसर ने इंडिया के लिए बिकॉस इनका फर्म अच्छा नहीं लग रहा है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है जिस तरीके से इंडिया के लिए बहुत जल्दी इनको फर्म में आना पड़ेगा बाकी कारतिक ट्यागी बहुत अच्छे में बहुत जादा रिकमेंट नहीं करूंगा बाट ग्रैंड लिग में ज़रूर ट्राय करना विकेट के पर सेक्षिन में अभी के लिए रिद्दिमान साह के साथ जाओंगा बिकोज इनकी अलोग कोई मुझे बेटर आप्षिन नहीं मिल रहा है साड़े आट के क्रेट्स में तो मुझे लेना पड़ रहा है अब अगर क्रिस मौरिस खेलते हैं दोस्तों तो क्या चेंज कर सकते हो यहाँ से लियाम लिविंग्स्टन को डॉप करना पड़ेगा पर आपको मैपाल लोमरर के साथ जाना पड़ेगा फिर कुछ इस तरह के साथ के टीम बनेगी उतनी खरप टीम नहीं मुझे अच्छी टीम लगरे विगास तीनों में बैटर्स आपको मिल जाते हैं मौरिस मिल जाते हैं मैपाल लोमरर जो नुमबर पाच पर बैटिंग करत सकते हैं, डेविड वार्नर एक अच्छे पीके, संजू सैंसें एक अच्छे पीके, इन तीनों में से head to head three member में captain, vice captain try करना, अभी के लिए मैं डेविड वार्नर को captain से दे रहा हूँ, ठीके, और vice captain से मेरी अभी के लिए जा रही है आपे संजू सैंसें को, अब चाहो holder को भी कर सकते हैं, आपको कोई मनाई नहीं है, थोड़ा सा out of box सोच रहे हो, तो एक Liam Livingston है, एक Kane Williamson है, ये दो बहुत अच्छे पीक रहेंगे, थोड़ा सा higher leagues के लिए seven member, 10 member, 15 member के लिए, backup team में आपको इनको भी आपको इसी वीडियो के description box में, या फिर इसी वीडियो के comment section में, दोस्तों कुछ इस तरीके से बनती है, मेरे small league की team for my life circle, कुछ changes मैंने किया है, यहाँ हुल टेवाइटे को लिया, यहाँ पर मैंने रिद्धिमान साख के जगवे ठीक है, और captain s captain के suggestion मेरे वही रहेंगे, बाकि जो भी final updates मैं आपको टेलिग्राम चैनल पर अपडेट करूँगा, अभी को दोनों टिमस में changes जरूर होंगे, तो टेलिग्राम चैनल से जरूर जुड़ना, टेलिग्राम चैनल के link आपको वीडियो के description box में, फिर comment section में मिल जाएगी, दोस्तों YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है, जल्दे से subscribe करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कर देना, thank you so much guys for watching